सर्दियों के मौसम के अंदर अगर गर्मा गर्म मचली मिल जाए तो खाने का मज़ा ही कुछ और रहता है आज मैं आपको एक ऐसी रेसिपी बताने वाला हूँ जिसे हम सर्दियों के मौसम में अक्सर बनाते रहते हैं ये वाली मचली की रेसिपी अगर आप घर पे बनाएंगे तो आपके घरवालों को बहुत ही जादा पसंद आएगी और उसी के साथ में मचली इतनी जादा टेस्ट ही है कि खाने वाले बिलकुल खाते रह जाएंगे और आज जो मैं आपको मचली बताऊंगा आप यही वाली मचली लेना जिस तरीके से बताऊंगा उस तरीके से ही बनाना और इन सर्दियों में इस गर्मा गर्म मचली को सबके साथ इंजॉय करना तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं बड़ी आसी मचली की रेसिपी बनती कैसे हैं बड़ी आसी मचली बनाने के लिए सबसे पहले उसकी ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं यहाँ पे मैंने इस्तिमाल किये हैं चार बड़े साइस के टमाटर, यह बिलकुल देसी टमाटर हैं और एकदम खट्टे हैं यह, उसी के साथ में यहाँ पे देड़ प्यास का इस्तिमाल कर रहा हूँ, देड़ मीडियम साइस की प्यास है, पास से चे आप हरी मिर्चो का इस् जैसे कि मैं यहाँ पे सरसो एड़ कर रहा हूँ एक चमबच यह पीली वाली सरसो है आप जरूर एड़ कीजेगा उसी के साथ में दो चकरी के फूल भी एड़ किये हैं एक छोटा चमबच मैंने यहाँ पे सौफ का भी इस्तिमाल किया है और लगभग एक चोटा ही नारियल का जरूर नारियल का जो ताजा पानी है उससे हम लोग का बड़ी आसा पेस्ट बनके तयार हो जाएगा और यह जो हम लोग ने पेस्ट बनाया है इसको मिक्सी में एकदम फाइन नहीं चलाना है थोड़ा सा दरदरा रखेंगे हम लोग उसी की साथ में इसको रखते हैं यह जो मचली है इसका नाम है सुर्माई टोटल कॉंटिटी मैंने एक किलो लिये और यहाँ पे सबसे अच्छी बात सुर्माई की क्या रहती है समुद्री मचली तो इसके अंदर बहुती बड़ी आसा फ्लेवर आता है दूसरी खास बात यह रहती है कि एक बड़े काटी की रहती है इसमें छोटे काटे नहीं रहते हैं मैं इस सुर्माई मचली को मैरिनेट करूँगा थोड़ा सा निम्बू थोड़ी सी हल्दी थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी कश्मीरी लालमेच कश्मीरी लालमेच अगर आप अवाइट कर सकें कश्मीरी लालमेच अगर आड़ दोस्तों तो यहाँ पे मैंने आदा कप सरसो का तेल एड़ किया है और तेल जैसी गरम हो जाएगा हम एक एक करके मचली के पीसिस को एड़ कर देंगे मैं हर साइड दो मिनेट के लिए पकाऊंगा एकदम हाई फ्लेम पे और देखिए बहुत ही अराम से पीसिस जो है पलट जाएंगे कुछ-कुछ पीसिस ऐसे होंगे जो कि अराम से निकलेंगे नहीं तो आप देख सकते हैं किस तरीकी से मैं पीसिस को निकाल रहा हूँ और यहाँ पे जब सुर्मई मचली के उपर दोनों साइड से बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं तब हम इन्हें एक एक करके साइड में निकाल लेंगे अब इस मचली की बड़िया सी ग्रेवी बनाने के लिए आपको वो तेल इस्तिमाल करना है जिसमें आपने मचली को फ्राई किया था अगर आपको तेल कम लगे तो आप थोड़ा सा और एड़ कर सकते हैं जैसे के मैंने किया है और इस तेल के अंदर जैसी गर्माट होगी तो हम इसके अंदर एड़ करेंगे मैथी के दाने मैथी के दाने आपको एक चोताई चम्मच ही एड़ करना है उससे जाधा बिलकुल add करिए साथ में लोग ने साहीigent में और हम सही credit करेंगे तो कोंट excluding में टेस्ट देंगे और किक्तित बाइबाद रुड़ाद के अंदर हम आदा चम्मच हल्दीपाउडरा साम लोग नमक करेंगे 30-30 चमच कर्ग का लगजा कश्मिरी लाल मिर्च, तीन चौताई चमच, देगी मिर्च का इस्तिमाल करूँगा और दो चमच मैं आड़ करूँगा धनिया पाउडर के। की बहुत ही बढ़िया टेस्टी बनेगी। उसके बाद में भी आपको इसे कम से कम 10-15 मिनिट के लिए पकाना है ताकि इसका रोगन अच्छी तरीकी से उपर आए और आपकी ग्रेवी में कच्छापन बिल्कुल भी नार है। पर मचली भी आमारी लगभग पक चुकी है तो हम मैंने बिल्कुल कर्ची को कोने से चलाते हुए मचली के पीसिस को हम लोग की ग्रेवी के अंदर डूबो दिया है जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं बड़े ही हलके हातों से मैंने ये वाला काम किया है। और गैस को मैंने अभी बिल्कुल हाई फ्लेम पे रखाए तो अभी आपको क्या करना है इसके उपर एड़ करेंगे थोड़ा सा बारी कटा हुआ हरा दनिया हरा दनिया तो मेरे को मचली में बहुती ज़्यादा टेस्टी लगता है स्पेशली नॉन्वेज में मैं इसके इम को मैंने बिल्कुल धीमा कर दिया इस टाइम पे इमली आड़ करते टाइम पे और अब मैं क्या करूंगा मचली अच्छी तरीके से पक चुकी है थोड़ा सा बस गरम मसाला लूंगा में घर का बना हुआ इस बार बहुत ज़्यादा बारीक पीज दिया मैंने सिल्वट् दर रहता उसमें और ज्यादा मज़ा आता मैंने गरम मसाला एड़ किया गैस को बन कर दिया और अच्छी तरीके से ढग दिया कम से कम 15 मिनिट के लिए 15 मिनिट तक आपको गैस को बिल्कुल बंद रखना है और फिर आपकी मचली जो है यहाँ पर बहुत ही बढ़िया तरीक जो तरी उतरती है यह इतनी जादा टेस्टी रहती है क्योंकि इसके अंदर यह समुदरी मचली है बहुत ही बड़ी अपने जूसिस छोड़ती है उसी की साथ में यह एक काटा होनी की वज़े से आपके घर पे बच्चे भी होंगे या फिर बड़े भी होंगे तो यह बहु कि बड़ी असी आपको मचली मिलेगी एकदम ताजी और इस मचली को आप इस तरीके से बनाएंगे तो मेरे को बिलकुल याद कीजिएगा और हमेशा की तरह आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी दोस्तों यूटूब बे देख रहे हों